Purvanchal Expressway, जिस एक्सप्रेसवे को लेकर सियासी घमासान छिड़ा हुआ है, कोई कह रहा है कि हमारी सरकार में फाइनल हुआ था तो कोई इसका उद्घाटन कर रहा है। तो ऐसे में ये जानना दिलचस्प होगा कि ये एक्सप्रेसवे आखिर इसकी खासियत क्या है और ये कितना खास है। एक अनुमान के मुताबिक 341 किलोमीटर की Purvanchal Expressway का सफर तय करने में करीब चार घंटे का वक्त लगेगा। इस एक्सप्रेसवे से सरकार को टोल से 202 करोड़ रुपए का राजस्व भी मिलेगा। फिलहाल लोगों को टोल टैक्स नहीं देना पड़ेगा, यानी अभी कुछ दिन ये सफर मुफ्त में रहेगा, लेकिन बाद में टोल टैक्स वसूलने का काम निजी कंपनी को दिया जाएगा। ये कंपनी जल्द प्रति किलोमीटर के हिसाब से टोल की दरें तय करेंगी और इसके बाद टोल बूथ पर टोल भी लगेगा। माना तो ये भी जा रहा है कि इसकी दरें लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे की दरों के आसपास ही रखी जाएंगी। पहला पॉइंट आपको समझा देते हैं, गाजीपुर से दिल्ली पहुंचने में 10 घंटे लगेंगे। राजधानी से पूर्वांचल के आखिरी छोर तक सीधी कनेक्टिविटी हो जाएगी। Purvanchal Expressway से खेती किसानी के लिए कारोबार के नए रास्ते भी खुलेंगे। सब्जी और दुग्ध व्यवसाय को एक्सप्रेसवे से काफी फायदा होगा। पांचवा पॉइंट ये है कि गाजीपुर से बिहार को जोड़ने के प्रस्ताव पर भी काम चल रहा है। इसके अलावा फिलहाल लोगों को टोल टैक्स नहीं देना पड़ेगा, तो ये खासियत है इस एक्सप्रेसवे की। वाहनों की गति सीमा 100 किलोमीटर प्रति घंटा निर्धारित की गई है। तो Purvanchal Expressway पर इन बातों का खास ख्याल रखें, ये जानना भी जरूरी है आपके लिए। Purvanchal Expressway बनकर तो तैयार हो गया है, इस पर आज से आवाजाही शुरू हो जाएगी, लेकिन अभी कुछ सुविधाएं यहाँ नहीं हैं। 341 किलोमीटर के सफर में ना तो रास्ते में पेट्रोल मिलेगा, ना ही टॉयलेट, और अगर गाड़ी खराब हुई तो गैराज भी नहीं है। इतना ही नहीं, खाने पीने की भी व्यवस्था अभी नहीं हो पाई है। हालांकि सरकार का कहना है कि इनके इंतजाम किए जा रहे हैं। यूपीडीए का कहना है कि एक्सप्रेसवे पर आठ जगहों पर फ्यूल पंप और चार जगहों पर सीएनजी स्टेशन बनाए जाने हैं। तो ये थी इस एक्सप्रेसवे की खासियत और क्या कमी है वो भी हमने आपको बताई है।